हे गाइस, देखो आज के ज़माने का क्वेश्चन, क्या गिरगिट रंग बदल सकता? नहीं, गिरगिट से ज़्यादा इंसान रंग बदल देते हैं और गिरगिट शर्मा जाता है कि भाई ये लोग तो मुझसे ज़्यादा रंग बदलते हैं, गिरगिट मैं हूँ या वो लोग हैं, समझ में ही नहीं आता। तो दुनिया बदल चुका है, कलयुग आ चुका है यहाँ पर, ठीक है। तो देखो आज के डेट में आपको बताया जाएगा, छोटे-छोटे बच्चों की तरह समझाया जाएगा कि ये छोटे वाले स्टॉक मत खरीद लेना गलती से, नहीं तो डूब जाओगे। दस साल बाद, बीस साल बाद, तुम्हें पता है ये दो रुपये का शेयर ने कितना रिटर्न निकाल के दिया है? तुम्हें पता है ये पाँच रुपये का शेयर ने कितना रिटर्न निकाल, निकाल के दिया है? करोड़पति बना दिया है। इस दस रुपये का शेयर ने कितने करोड़ रुपए बना कर दिए तुम्हें याद है? तुम्हें देखा है कभी? अगर बीस साल पहले तुमने खरीदा होता तो आज देखो क्या होते। तो लोग गिरगिट से भी ज़्यादा रंग बदल रहे हैं। आज छोटे हैं स्टॉक तो लोग बोलेंगे छोटे स्टॉक्स में निवेश मत करना। दस साल बाद डायलॉग चेंज हो जाता है। बहुत सारे आप देखते हो ना, आ, क्या बोलते हैं आप टिकटॉक वीडियोस वगैरह या यूट्यूब में देखना चाहते हो बिफोर मैरिज क्या होता है, आफ्टर मैरिज क्या होता है, सेम स्टॉक Market में भी वैसे होता है। मतलब किसी भी चीज़ को बिफोर और आफ्टर देख लो क्या होता है, सेम सेम सारी चीज़ें स्टॉक Market में ऐसा ही होता है, समझ रहे हो ना। और फिर जब स्टॉक मैं आपको बता देना चाहता हूँ, वही छोटे-छोटे स्टॉक जब बड़े बन जाते हैं तो बहुत बड़े-बड़े जो एनालिस्ट होते हैं ना, सारे लोग वही स्टॉक के बारे में आपको जानकारी देंगे, वही स्टॉक के बारे में, दिन हो रात हो, मतलब समझो कि मतलब मंदिर में एक साधु होता है ना जो चौबीस घंटे क्या पच्चीस घंटे में आपको बोलूँगा भगवान के लिए मतलब, पूरा मतलब ध्यान लगाए रखता है भगवान के लिए। उसी तरीके से ये जो बड़े-बड़े एनालिस्ट होते हैं ना, फिर चमचे बन जाते हैं और ये फिर बोलेंगे यही खरीदो, यही अच्छा, यही अच्छा। जब छोटे थे दो रुपये पाँच रुपये में वाले हैं तो फिर बताने में क्या तकलीफ हो रही थी? नहीं, प्रॉब्लम ये था ना कि वो छोटा था, कुछ भी हो सकता था। कंपनियों की लाइन लगा दूंगा, आपका हाथ में दर्द ला दूंगा मैं आपको, इतना लिखवा दूंगा आपको कंपनियों का नाम, समझ रहे हो ना। लिखते लिखते आप थक जाओगे, बोलोगे ये क्या दिखा दिया आज के डेट में मुझे, समझ रहे हो ना। इतने सारे छोटे छोटे कंपनियों ने इतना बड़ा बड़ा रिटर्न निकाल के दिया ना कि आप लिखते लिखते थक जाओगे, याद नहीं कर पाओगे आप, समझ रहे हो ना। इतने सारे कंपनी हैं, इतने सारे कंपनी हैं जो छोटे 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 से आज के रेट में कहाँ आसमान में बने बैठे हैं, कहाँ आसमान में। और इसको टक्कर देने वाला मैं आपको बता दूं कोई भी नहीं होता, कोई भी नहीं होता। अभी देखो यहाँ पर एक कहानी है जहाँ पर बताया जा रहा है केवल ग्यारह रुपये का स्टॉक्स ने one thousand five hundred sixty rupees पे ये चला गया और कितना बड़ा रिटर्न निकाल के दिया है, देख लीजिए कितना बड़ा रिटर्न निकाल के दिया है। अगर किसी इंसान ने किसी इंसान ने इंसानियत के, इंसानियत के साथ अगर एक, एक लाख रुपए का भी इन्वेस्टमेंट किया होता तो आज के रेट में भाई वो इंसान अपने आप को मतलब बहुत ज़्यादा प्राउड फील करता। देख लीजिए इतना बड़ा अमाउंट बना देता। आपको काउंट करने में भी मुझे लगता है बहुत सारे लोग, मोस्ट ऑफ द पीपल मतलब दो बार काउंट करेंगे ताकि मिस्टेक ना हो जाए। इतना बड़ा रकम है ना, इतना बड़ा अमाउंट है, इस वजह से। कंपनी का नाम देखना चाहोगे आप? कंपनी का नाम है टोरेंट फार्मा।
देख सकते हो फार्मास्यूटिकल्स 52,000 करोड़, 52,000 करोड़ का Market कैप और ये कंपनी बन गया लार्ज कैप। जब ग्यारह रुपये में ये स्टॉक चल रहा था ना तो किसी ने भी नहीं पूछा, आज देखो लार्ज कैप वाले पूछते हैं इनको। आ गए रंग बदलने वाले लोग आ गए, यहाँ पर देख सकते हो। टारगेट दिया गया one thousand seven hundred fifty rupees का, वाह टारगेट दिया गया है यहाँ पे देख सकते हो। अपसाइड बताया गया थर्टीन परसेंट का। ये क्या मतलब करते हैं मुझे समझ में नहीं आता है। मैं तो आपको बता दूं कि मतलब ये तो कोई भी बता सकता है भाई, जब एक कंपनी अच्छी बन चुकी है इस पर टारगेट क्या देना है, क्या फालतू का टारगेट देना है। मेरे हिसाब से तो ये ठीक नहीं लगता है भाई बिल्कुल, मतलब मैं तो अगेंस्ट में खड़े रहता हूँ, कोई फ़ायदा है ही नहीं। अरे भाई कंपनी बड़ी बन चुकी है, अब इसमें टारगेट देना, मैं, मैं भी बोल दूँ, मैं, मैं आपको टारगेट दूँ, रिलायंस इंडस्ट्री आने वाले दिनों में फाइव थाउजेंड चला जाएगा, ठीक है, चला जाएगा, हाँ चला जाएगा लंबे समय में। इसमें कौन सी बड़ी बात है भाई, कौन सी बड़ी बात है, है कि नहीं। अगर एक पाँच रुपये का टारगेट दो, हाँ भाई ये पाँच रुपये की कंपनी, इसका टारगेट दे तो पचास रुपये, तो मैं जानूँ, नहीं देंगे, नहीं देंगे। तो ये लोग जो बड़े-बड़े एनालिस्ट होते हैं ना, वो केवल बड़े-बड़े कंपनियों पे ही अपना रौब दिखा सकते हैं। देख लीजिए बहुत बड़ा कंपनी है। और मैं आपको बताता हूँ बड़ी-बड़ी कंपनियों की दास्तां मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए सन फार्मा, ये दो रुपये से चला, दो रुपये से, और इसने भी बहुत अच्छा रिटर्न बना कर दिया। निफ्टी फिफ्टी का किंग है ये, फोर्टी फाइव थाउजेंड परसेंट का return, two point one nine, two point one nine lakh crore का Market कैप है सन फार्मा। कितने रुपये से चलना स्टार्ट किया था? दो रुपये से। लेकिन किसी ने भी नहीं बताया होगा इस दो रुपये की कंपनी को खरीदने के लिए। जब ये कंपनी बड़ा बन गया, लार्ज कैप बन गया, निफ्टी, निफ्टी फिफ्टी में जैसे मतलब डिजर्व करने लगा, तब लोग बताएंगे आपको। अरबिंदो फार्मा देख लीजिए, चार रुपये का शेयर, क्यों नहीं बताते हैं आपको पता है? ये चार रुपये का शेयर है, ये कितने, कितना परसेंट का रिटर्न, सिक्स हंड्रेड परसेंट का रिटर्न बना कर दिया। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर तो फिफ्टी परसेंट का लॉस भी दिया है। इस वजह से बड़े-बड़े एनालिस्ट नहीं बताएंगे ताकि उनकी इज्जत ना ख़राब हो। इज्जत है ना भाई, इज्जत है। अगर किसी ने आपको बोल दिया ये स्टॉक ऐसा परफॉर्म कर सकता है बड़े, और हो सकता है उल्टा हो गया तो, तो ख़राब लगेगा ना। ये चीज़ होता है फिफ्टी परसेंट का। और एक बार नहीं कई बार ये स्टॉक गिरा, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर देख लीजिए। लेकिन जब ये कंपनी बड़ी बन गई ना तो सब लोग मुंह से तारीफ़ करेंगे। यहाँ देख सकते हो इतना लंबा घसीटा स्टॉक, उसके बाद चला है करके, केवल चार रुपये का शेयर है। कोई नहीं बताएगा ऐसे स्टॉक्स के बारे में, कोई नहीं बताएगा। जब छोटे रहेंगे तो कोई नहीं बताएगा। लुपिन, लुपिन कंपनी है, मुझे तो पता ही नहीं था आज तक। देख लीजिए लुपिन कंपनी है, पिछले पाँच सालों में ट्वेंटी सेवन परसेंट का नुकसान दिया है। लेकिन बहुत सारे लोग इस ऐसे स्टॉक को ख़रीदने के लिए बोलते हैं। और देखिए ऑल टाइम हाई से देखते हैं तो स्टॉक 66% गिरा हुआ है। बड़े बड़े एनालिस्ट तारीफ करेंगे, नहीं लुपिन अच्छा कंपनी है। किस दिमाग से बोल रहे हो भाई अच्छा कंपनी है, भांग खाए हो क्या? जब गिरा हुआ है, नुकसान दे रहा है, लेकिन क्यों? क्योंकि कंपनी बड़ी है, इस वजह से अच्छा है। एक इंसान भले ही कितना, मैं आपको बता दूं, उसको एबीसीडी भी ना आता हो, लेकिन उसको पास करोड़ की संपत्ति हो तो इंसान अच्छा ही है। और बगल में फुटपाथ वाला, जो मैं आपको बता दूं कि डेली मतलब मेहनत से कमा रहा, खा रहा, पढ़ा लिखा इंसान भी है, लेकिन उसको कुछ ना बोलेगा, वो तो बोलेगा फालतू इंसान, उसे कोई मतलब नहीं है। ये इस वजह से अच्छा स्टॉक है कि इसने, क्योंकि इसने पास्ट में अच्छा रिटर्न दे रखा है, तो सब लोग पास्ट की तारीफ करते हैं। हालांकि पास्ट का एक रुपये का वैल्यू नहीं होता, एक रुपये का वैल्यू नहीं होता। आओ तुम खरीद लो लुपिन को और बना लो करोड़ रुपए, नहीं, क्योंकि ये ब-, दे चुका है, बात खत्म हो चुकी है। तो ये चीज़ होती है। ये भी कितना से, तो ये भी दो रुपये से चलना स्टार्ट किया था, देख लीजिए, देख रहे हैं ना फार्मा सेक्टर में। और ये जो अभी, तो मैं आपको बता दूँ, कोई भी चीज़ छोटे से ही स्टार्ट होता है और बड़ा बनता है, लेकिन हम लोगों की आदत है बड़े-बड़े चीज़ों पे ही फोकस करना है। देखो, अगर आप अपने लाइफ में छोटे-छोटे गोल बनाते हो ना, गोल आपका टारगेट क्या है, तो आप अचीव कर पाओगे। अगर आप एक ही बार में, मैं आपको बोलूँगा कि मतलब सारी दुनिया को जंप करना चाहते हो, तो नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। तो इसलिए मैं बस आपको इतना ही बताना चाहूँगा कि कंपनी चाहे बड़ी हो चाहे छोटी हो, प्रॉफिट दोनों जगह मिलेगा, लॉस भी दोनों जगह मिलेगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कैसा रिसर्च करते हो और कैसी कंपनी को ढूंढते हो। राकेश झुनझुनवाला ने टाइटन को तब खरीदा था जब पूरी दुनिया माल बेच रही थी। याद रखिए, सभी लोग करोड़पति नहीं बन सकते, लेकिन कुछ लोग ज़रूर बन सकते हैं। आपके पास गूगल है तो सही इस्तेमाल करो। गूगल में सर्च करके देखो जोमेटो, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं जोमेटो आसमान में चला जाएगा, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं जोमेटो ज़मीन में चला जाएगा, बड़े बड़े एनालिस्ट। जोमेटो को हटा दो, पेटीएम ला दो। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि पेटीएम दो हज़ार चला जाएगा, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं पेटीएम दो सौ रुपये भी चला जाएगा। तो कैसे एनालिस्ट है भाई? कुछ लोग बोल रहे हैं ऊपर, कुछ लोग बोल रहे हैं नीचे। इसका मतलब ये तो है कि एक भाई बहुत गलत है इसमें, गलत ही नहीं बहुत ही गलत है। अब मान लेते हैं कि प-, पाँच सौ रुपये का प्राइस है पेटीएम का, और कुछ लोग बोल रहे हैं कि भाई ये तो वन थाउजेंड रुपीज़ हो जाएगा, और कुछ लोग बोल रहे हैं कि भाई ये तीन सौ रुपये हो जाएगा। मतलब भाई तीन सौ रुपये में वन थाउजेंड रुपीज़ में फ़र्क है कि नहीं फ़र्क है? बहुत ज़्यादा फ़र्क है, आसमान ज़मीन का फ़र्क है। मतलब दोनों में से एक इंसान तो गलत है और बहुत बहुत ज़्यादा मतलब गलत है, सोच लीजिए। तो इस दुनिया में सब कुछ है, तो सुनो सबकी लेकिन करो अपनी मन की। याद रखिएगा, क्या पता आपने जो पेनी स्टॉक खरीद रखा है या मल्टी बैगर स्टॉक खरीद रखा है अपने पोर्टफोलियो में, वो आने वाले पाँच या दस सालों में निफ्टी का किंग बन जाए। हो सकता है निफ्टी फिफ्टी का किंग बन जाए। फिर बड़े बड़े एनालिस्ट, मैं आपको बोलूँगा आपको पैरे तो ले आएंगे, आपका नाम लेके, आपका नाम आएगा इंटरनेट में यहाँ पर कि इस इंसान ने यहाँ पर, जैसे कैसे बोला जाता है राकेश झुनझुनवाला का ये स्टॉक टाइटन, टाइटन का मतलब राकेश झुनझुनवाला, पता नहीं कि टाइटन रतन टाटा जी की कंपनी है या किसकी कंपनी है वो पता नहीं, लेकिन राकेश झुनझुनवाला इतना है भाई, समझ रहे हो। जितने लोग बोलते हैं बजाज फाइनेंस अच्छा है, जिस दिन बजाज फाइनेंस पचास साठ परसेंट गिरा था उस दिन कोई भी नहीं सामने आया था 2008 में। जब चार पाँच सालों तक स्टॉक ने एक रुपए का भी प्रॉफिट नहीं दिया तो कोई भी नहीं आया बड़े बड़े एनालिस्ट। आज के रेट में बोलते हैं सभी लोग Bajaj finance Bajaj finance Bajaj finance. ठीक है, अच्छा ही है, वो तो पूरी दुनिया को पता है, फिर बताने से क्या फ़ायदा है, है कि नहीं है? एक अनपढ़ इंसान को पढ़ा देना और एक पढ़े लिखे इंसान को पढ़ा देना बहुत फ़र्क है, समझ रहे हो ना। ट्रेनिंग तो मैं आपको बता दूं सबको दिया जा सकता है, लेकिन भाई उनको देकर दिखाओ ना जो नहीं कर पा रहे हैं। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपने डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो। कुछ ना कुछ सीखते रहो और दूसरे के भरोसे मत रहो, अपना थोड़ा बहुत दिमाग लगाओ, क्या पता आप कुछ अलग कर दिखाओ। गांधी जी क्या बहुत बड़े मतलब पैसे वाले के ख़ानदान से थे? नहीं भाई, वो भी एक आम इंसान थे, हम लोगों की तरह, आप लोगों की तरह। लेकिन फिर भी गांधी जी ने एक बड़ा काम किया ना, सुभाष चंद्र बोस ने किया ना, सब लोगों ने किया ना, लक्ष्मीबाई ने भी किया, तो आप भी कर सकते हो। बस प्रॉब्लम ये है ना कि आप डिपेंडेंट रहते हो, किसी ने बोल दिया, कहीं से सुन लिया, हाँ वो है। ऐसे मत करो, अपनी अंदर की शक्ति को जगाओ। हो सकता है मैं आपको बता दूं, ये जितने लोग वीडियो देख रहे हैं ना, इतने लोगों में से अगर खुद का भी रिसर्च करना स्टार्ट कर देना लोग, ज़्यादातर लोग, तो आने वाले पाँच सालों में बहुत सारे लोग करोड़पति बन के निकल जाएंगे।